Good morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे 5.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट, जिसमें हमें दिया है ए माइनस एटीन पॉइंट नाइन और डी दिया है टू पॉइंट फाइव। एन हमें फाइंड आउट करना है, एन मतलब नंबर ऑफ टर्म्स हमें फाइंड आउट करनी है और ए एन गिवन है। ओके, सो ए एन का फॉर्मूला हम लगाएंगे और ए एन का फॉर्मूला लगाकर नंबर ऑफ टर्म्स को फाइंड आउट करेंगे। Okay, so A N equals to, A N का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D. Okay, ये तो बहुत अप्लाई कर लिया फॉर्मूला, आपको दो तीन क्वेश्चंस में हो गया है तो आपको आता होगा अब तो, और आना भी चाहिए क्योंकि अब तो एग्जाम्स नज़दीक है बच्चों। ओके, और ए एन कितना गिवन है थ्री पॉइंट सिक्स और ए है minus eighteen point nine plus N हमारे पास कुछ नहीं है, एन हमें फाइंड आउट करना है और इंटू डी हमें दिया है टू पॉइंट फाइव। ओके, तो ये वाली टर्म बच्चों प्लस माइनस से सेपरेट हो रही है तो इसको हम लेफ्ट साइड में अरेंज कर लेंगे। थ्री पॉइंट सिक्स माइनस का एटीन लेफ्ट साइड में एटीन पॉइंट नाइन सॉरी प्लस का हो जाएगा और यहाँ रह जाएगा N minus one into two point five. Okay, so पहले इन दोनों वैल्यू को प्लस कर लेते हैं। Eighteen point nine plus three point six, nine plus six fifteen, eight और थ्री इलेवन, वन ट्वेल्व, वन कैरी ट्वेल्व, हमारे पास आ गया twenty two point five equals to N minus one into D. D हमारे पास है टू पॉइंट फाइव। अब टू पॉइंट फाइव से लेफ्ट साइड की वैल्यू डिवाइड हो जाएगी, two point five equals to N minus one. क्योंकि लाइक डेसिमल्स है बच्चों, डेसिमल्स कन्वर्ट कर लो। इसका डेसिमल कन्वर्ट करके अपॉन में आ जाएगा टेन और इसका डेसिमल कन्वर्ट करके ऊपर चला जाएगा टेन। डेसिमल वाली वैल्यू जब ऊपर होती है तो डेसिमल डिनोमिनेटर में आता है और जब डिनोमिनेटर में डेसिमल होता है तो उसका जो डेसिमल कन्वर्ट होता है वैल्यू वो टेन या हंड्रेड जितना भी बनता है वो न्यूमिनेटर में जाता है। सो टेन से टेन कट गया। अब ट्वेंटी फाइव, फाइव से फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव नाइन ज़ा। ओके बच्चों, तो हमारे पास क्या आ गया कैंसिल करके हमारे पास आ गया nine, nine equals to N minus one.
ओके, अब माइनस वन लेफ्ट साइड में प्लस हो जाएगा, nine plus one equals to ten, मतलब नंबर ऑफ टर्म्स हमारे पास कितनी है बच्चों, टेन। यही हमें फाइंड आउट करना था। ओके, ये था हमारे पास फोर्थ पार्ट। अब आता है बच्चों फिफ्थ पार्ट, और फिफ्थ पार्ट में भी हमें क्या दिया है, फिफ्थ पार्ट में है ए, ए है थ्री पॉइंट फाइव, ओके, और बच्चों डी हमारे पास है ज़ीरो और एन हमारे पास है टेन पॉइंट फाइव। टेन पॉइंट फाइव नहीं बच्चों, एन पॉइंट में नहीं हो सकता, ये मिसप्रिंट लग रहा है बुक में, वन हंड्रेड फाइव है ये। एन जो है वो होल टर्म्स होती हैं, पॉजिटिव होती हैं, इसलिए ये वन हंड्रेड फाइव है, टेन पॉइंट फाइव नहीं हो सकता। ओके, और ए एन, ए एन बच्चों हमें फाइंड आउट करना है। सो इसके लिए भी ए एन का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। A N equals to A plus N minus one into D. A N क्योंकि हमें फाइंड आउट करना है, so A N equals to A है थ्री पॉइंट फाइव, एन है वन हंड्रेड फाइव माइनस वन और इंटू डी बच्चों हमारे पास दिया है ज़ीरो। सो देखो अब हमारे पास क्या बचता है, थ्री पॉइंट फाइव और प्लस वन हंड्रेड फाइव में से वन माइनस हो जाएगा वन हंड्रेड फोर और multiply by zero. So three point five plus one hundred four को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो हो जाएगा। सो हमारे पास ए एन आ गया थ्री पॉइंट फाइव। ओके, इस फर्स्ट वाले क्वेश्चन के बच्चों ये फाइव, हाँ जी ये फाइव पार्ट्स थे। सो हमारे फाइव पार्ट्स कंप्लीट हो गए हैं। सो आप इनको प्रैक्टिस करना और प्रैक्टिस करने पर कैलकुलेशन का ध्यान रखना है और इजीली जो चीज़ आपने फाइंड आउट करनी है, जो आपको फाइंड आउट करने के लिए बोला है, वो आपको वैल्यूज मिल जाती हैं। So thank you so much for watching my video. Thank you.